क्या आप भी महीने के नब्बे हज़ार तक पैसे कमाना चाहते हैं? इवन नब्बे हज़ार तो मैंने आपको मिनिमम बताया है, मैक्सिमम तो आप इससे ज़्यादा कमा सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे मिनिमम अर्निंग जो है वो 1100 डॉलर से लेके सत्रह दशमलव छः डॉलर तक है। तो अगर हम 1100 डॉलर की बात करें तो आप देख सकते हैं नब्बे हज़ार एक सौ आठ रुपये जो है बनते हैं। तो ये आप भी कमा सकते हैं एंड आपको कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ दो तीन ट्रिक्स फॉलो करनी है जो हम आपको बताएंगे। अब अगर हम इनकी जो है मैक्सिमम अर्निंग देखें महीने की, तो देखिए यहाँ पे सत्रह दशमलव छः के है, यहाँ पे सत्रह दशमलव छः के है, मतलब सत्रह हज़ार। तो आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे है one lakh thirty nine thousand two hundred fifty eight, ये आप भी कमा सकते हैं। और ये मंथली अर्निंग है इनकी, मतलब मैक्सिमम ये जो है सत्रह हज़ार तक कमाते हैं एंड मिनिमम इनकी जो है वो ग्यारह सौ से ग्यारह सौ डॉलर से स्टार्ट है। तो मिनिमम आप जो है नब्बे हज़ार से मैक्सिमम तीन लाख तक कमा सकते हैं। और कुछ नहीं करना, बहुत छोटी सी ट्रिक्स है वो आपको फॉलो करनी है। अगर आप वो सही डायरेक्शन में फॉलो करते हैं तो जो पैसे मैंने आपको अभी दिखाए हैं ये आपको भी करना है। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि बिना फेस दिए हुए Google से Youtube पे Copy paste करके आप महीने के नब्बे हज़ार तक कैसे कमा सकते हैं। आपको आपको क्या करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है बिना स्किप किए हुए, क्योंकि अगर आप स्किप करेंगे तो मे बी शायद वही मेन पॉइंट हो जो आप मिस कर दोगे। अगर आप ये वीडियो कंप्लीट देखते हैं तो आपको प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगी कि कौन सा कंटेंट कहाँ से उठाना है, कैसे उसको मॉडिफाई करना है एंड कैसे आप उस पर Youtube पे पेस्ट करेंगे कि आप बिना किसी कॉपीराइट के जो है आसानी से Youtube पे पेस्ट कर पाएँ एंड मंथली में मिनिमम नब्बे हज़ार से लेके तीन लाख रुपए तक आप कमा सकते हैं। एक चीज़ और आप देखिए, यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर हम इनके चैनल पे चलते हैं तो आप देख पा रहे हो कि कि इनकी जो ईयरली अर्निंग है वो तेरह हज़ार से लेके दो सौ ग्यारह हज़ार तक ये कमाते हैं। एंड अगर हम दो सौ ग्यारह हज़ार देखें इंडियन रुपीज़ में कितना होता है, तो चलिए हम देखते हैं। यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि ये मंथ, ये जो है एक साल में one crore seventy two lakh eighty four thousand three hundred eighty one इतने पैसे कमा लेते हैं। और अगर आप इसके कंटेंट जानोगे ना तो आप शॉक्ड हो जाओगे, आप बोलोगे कि ये कंटेंट तो मैं भी कर सकता हूँ एंड ये तो बहुत आसान है क्योंकि इसमें अपना फेस तो देना ही नहीं है एंड इसमें मेहनत भी बहुत कम है, एडिटिंग भी ज़्यादा नहीं है और आपको कंटेंट जो है वो Google से कॉपी करना है और सिर्फ और सिर्फ Youtube पर पेस्ट करना है, इतना ही काम है। तो चलिए हम आपको प्रॉपर समझाते हैं कि इनका कंटेंट क्या है एंड then हम आपको ये भी बताएंगे कि आपको Google से कौन सा कंटेंट उठाना है एंड Youtube पे कैसे पेस्ट करना है। तो वीडियो को आप कंप्लीट वॉच करना बिना स्किप किए हुए। तो देखिए आप देख सकते हैं, अगर हम आपको सबसे पहले Youtube पे ले चलते हैं एंड आप देख पा रहे हो कि एक ये चैनल है हनिया वॉइस के नाम से एंड इनके कंटेंट अगर आप देखना चाहो आप डेफिनेटली इनको विजिट करना एंड इस चैनल को विजिट करके इनके कंटेंट देखना, क्योंकि अगर आप इनके कंटेंट देखते हो तो आपको एक आइडिया लगेगा कि आपको किस तरह से वर्क करना है। इनके वीडियो आप देख सकते हो कि इन्होंने कुछ भी नहीं किया है, सिर्फ और सिर्फ एक कहानी लिखी है एंड उस कहानी को इन्होंने एंड उस कहानी को इन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपनी आवाज़ दी है। अगर आप इनके वीडियो चलाएंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि एक कहानी जो है वो चल रही है और वो उसको अपने वॉइस में बस हमें सुना रही है। इस तरह के कंटेंट आजकल लोग बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। अगर आप इस पे काम करेंगे तो आपके बहुत कम टाइम में बहुत अच्छी अर्निंग हो सकती है। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि टू डेज़ पहले इन्होंने ये वीडियो डाली थी और इलेवन थाउजेंड जो है इनके व्यूज़ जा चुके हैं। थ्री डेज़ में आप देख सकते हैं ट्वेंटी नाइन के जा चुके हैं, फोर डेज़ में थर्टी सिक्स के जा चुके हैं। तो ऐसे इनके जो है चलते रहते हैं। अगर हम इनकी बहुत पुरानी वीडियो देखें तो आप देख सकते हैं टू वीक में थर्टी सेवन के व्यूज़ जा चुके हैं। किसी किसी पे कम है, लेकिन अगर मोस्ट ऑफ द वीडियोस इनके हम ऑब्जर्व करें तो इनके व्यूज़ बहुत अच्छे आते हैं और इन्होंने कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करी है, सिर्फ और सिर्फ एक कहानी इन्होंने अपने वीडियो में चलाई है जो कि कॉन्टीन्यूसली चल रही है एंड उसको उन्होंने अपना वॉइस ओवर दिया है। अभी हम आपको चला के थोड़ी देर के लिए सुनाएंगे, ज़्यादा तो नहीं सुना सकते हैं क्योंकि ये हमारे रूल्स के अगेंस्ट है, तो थोड़ा सा हम आपको सुनाते हैं, आप देखिए। एंड सबसे बेस्ट है कि आप Youtube पे हनिया वॉइस डालिए एंड इनके चैनल को ऑब्जर्व करिए, तब आपको समझ आएगा कि एक्चुअल में इन्होंने कुछ मेहनत नहीं करी है। आप भी ये चीज़ें बहुत आसानी से कर सकते हैं। कहाँ से करना है, कैसे करना है, वो भी हम इसी वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो में बने रहें। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर दीजिएगा एंड अगर आपने अब तक हमारे चैनल Job informer को सब्सक्राइब नहीं किया तो डेफिनेटली सब्सक्राइब कर देना। अब हम एक कहानी आपको सुनाते हैं, जैसे कि ये है, या इसको हम खोलते हैं।
छोटा कद भाग एक। इस बार भी रिश्ता ठुकराया जाने के बाद
अब आप देख रहे हैं कि ये कहानी चल रहा है छोटा कद भाग एक, एंड इस बार भी रिश्ता ठुकराए जाने के बाद ये लाइन इन्होंने बोली है अपनी आवाज़ में। सिमिलरली ये सारे जितने भी इन यहाँ पे कहानी है वो चलती रहेगी धीरे धीरे एंड ये इसको सिर्फ और सिर्फ अपने वॉइस में कवर करेंगे। एक बार और अच्छे से सुन लीजिए।
सकीना बहुत टूट चुकी थी। वह अपने कमरे में बैठकर बहुत रो रही थी। दूसरी तरफ उसके चाचा जान और चाची जान भी उसकी हालत को देखकर।
तो आपने ऑब्जर्व किया कि सिर्फ और सिर्फ कहानी चल रही है और इन्होंने उसको वॉइस दिया है। आपको भी यही काम करना है, कहानी आपको Google से कॉपी करना है एंड उसको आपको Youtube पे पेस्ट करना है। लेकिन ऐसे नहीं कि आपने Google से उठाया और Youtube पे पेस्ट कर दिया। जैसे ही आप Google से पिक करेंगे कहानी, उसके बाद उसको आपको जो है किसी भी एडिटिंग ऐप में लाना है एंड उसमें अपने वॉइस को देना है। जैसे जैसे कहानी चलेगी वैसे वैसे आपकी वॉइस आनी चाहिए कि अगर एक लाइन कहानी है, जैसे फॉर एग्जांपल कि कमरे में बैठकर बहुत रो रही थी दूसरी, तो ये एक लाइन है, ये आप लाइन बोलेंगे। जैसे आप ये लाइन बोलेंगे ये लाइन ऊपर चली जाएगी, फिर दूसरी लाइन आएगी, दूसरी तरफ से उसके चाचा जान और चाची जान भी उसकी हालत को देखकर काफ़ी उदास थे, तो ये लाइन आएगी, फिर ये आपकी वॉइस आएगी। एडिटिंग आपको करनी पड़ेगी। एडिट करने के बाद, एक्सपोर्ट करने के बाद आप जो है Youtube पे डाल सकते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि हम ये कंटेंट कहाँ से उठा सकते हैं एंड then हम आपको बताएंगे कि आप कैसे इसको एडिट कर सकते हैं एंड कैसे आप जो है Youtube पे पेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए Google चलते हैं एंड Google पे हम आपको बताते हैं कि कंटेंट कहाँ से आपको लेना है।
तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि ये हमारा Google है एंड जैसे Google पे आप टाइप करोगे स्टोरी इन हिंदी तो आपको बहुत सारी स्टोरीज मिल जाएंगी। आप यहाँ से भी स्टोरीज उठा सकते हैं या फिर आपके पास अगर स्टोरीज़ की बुक्स है तो आप वहाँ से भी उठा सकते हैं। यहाँ से उठाना आसानी होगा क्योंकि यहाँ से आप टेक्स्ट को copy करके अपने फ़ोन में पेस्ट कर सकते हैं। जो भी एडिटिंग ऐप आप यूज़ करते हैं उस एडिटिंग ऐप में आप डायरेक्ट पेस्ट कर सकते हैं। अगर आप बुक से लेते हैं तो फिर आपको एक एक लाइन लिखना पड़ेगा, वो थोड़ा जो है टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। चॉइस इज़ योर्स. वैसे Google वाला बेस्ट है क्योंकि यहाँ से आपको Copy paste करना है। सिर्फ और सिर्फ जब आप Copy paste करते हैं ध्यानपूर्वक करिए कि जो भी टेक्स्ट आप copy कर रहे हैं उसमें किसी का नाम नहीं आना चाहिए, किसी के चैनल का नाम नहीं आना चाहिए, अदरवाइज कॉपीराइट आने के चांसेस हैं। तो आपको क्या करना है, जैसे कि यहाँ पे देखिए ये लिखा हुआ है बाइबल स्टोरीज इन हिंदी, इनके देखने हैं तो इनके देख सकते हैं, अदरवाइज देखिए short stories in Hindi, free stories in Hindi, इस पे जाके आप क्लिक करेंगे बहुत सारे आपको स्टोरीज मिल जाएंगे। यहाँ से एक पैराग्राफ copy कीजिए एंड कोई एंड जोन सा भी आप एडिटिंग ऐप यूज़ करते हैं वहाँ जाके आप पेस्ट कर दीजिए। सबसे पहले सारे स्टोरी को पेस्ट कीजिए एंड then आप उसको अपनी वॉइस दीजिए। जब आप अपनी वॉइस कंप्लीट दे देंगे उसके बाद जो है उसके बाद जो है हम आगे आपको video में बताएंगे, लेकिन सबसे पहले जो है आप ये जानिए कि हमें स्टोरी कैसे लेना है। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि एक स्टोरी मैंने ओपन कर ली है एंड ये स्टोरी जो है बेसिकली ये है कि इंतजार था जिन खुशियों का, खुशी क्या है। तो आप ये टाइटल भी रख सकते हैं अपनी स्टोरी का। अदरवाइज जब आप स्टोरी को कवर करेंगे, अपने वॉइस देंगे तो आपको आइडिया तो लग ही जाएगा कि वो स्टोरी किस पे बेस्ड है, तो आप उस हिसाब से भी टाइटल रख सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको देखिए जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है डिंग रुइल और उसका पति एक कारोबार शुरू करने और उसे चलाने के लिए, तो ये जो पैराग्राफ है इसको आपको सिर्फ और सिर्फ copy करना है। Copy करने के लिए आप जो है आसानी से copy कर सकते हैं। यहाँ से आपको copy करना है control C and control V, जो भी आपके फ़ोन में जो भी फंक्शन है copy करने का वो copy करके एंड then या तो आप इनको नोटपैड पे एक जगह लिख लीजिए अपने फ़ोन में एंड then वहाँ से आप जो है अपने एडिटिंग में एडिटिंग ऐप में यूज़ कर सकते हैं। सबसे बेस्ट तरीका यही है कि Google से एक एक पैराग्राफ copy कीजिए एंड अपने फ़ोन के नोटपैड में जाके आप पेस्ट कर दीजिए। जब पूरी स्टोरी आपके Google से copy हो जाए एंड आपके नोटपैड में आ जाए तब आप जो है एडिटिंग ऐप यूज़ कीजिए। एडिटिंग ऐप में आप जो है काइनमास्टर यूज़ कर सकते हैं, वी एन यूज़ कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, कैनवा यूज़ कर सकते हैं, या फिर आपकी कोई फेवरेट एडिटिंग ऐप है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। वहाँ पे जाके आपको क्या करना है, जो भी नोटपैड पे आपने copy किया हुआ है स्टोरी उसको पेस्ट करना है एंड वहाँ पे आपको एक वॉइस ओवरिंग का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे जाके टैप करके आपको वॉइस ओवर करना है। अगर आपको एडिटिंग नहीं आती है तो मैंने पहले भी बहुत सारी video डाली है जिसमें मैंने आपको कंप्लीट एडिटिंग करके बताया है कि आप एडिटिंग कैसे कर सकते हैं, आप उनको चेकआउट कर सकते हैं। अदरवाइज Youtube पर बहुत सारी वीडियोज़ मिल जाएंगे एडिटिंग कैसे करते हैं, वहाँ से भी आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप मुझे बोलोगे कि मैं बताऊं कि एडिटिंग कैसे करना है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, हम एक Dedicated video बता देंगे कि आपको एडिटिंग किस प्रकार करनी है। तो आप जो है इस प्रकार एडिट कर लेंगे। जब आपकी एडिटिंग कंप्लीट हो जाएगी, कुछ नहीं करना, जो नोटपैड में आपने स्टोरी लिखी है उसको copy करके आपको एडिटिंग ऐप में पेस्ट करना है, वॉइस ओवरिंग करना है।
इतना करने के बाद जो भी आपने यहाँ पे कॉपी टेक्स्ट किया है उसको एक एनिमेशन मिलाना है, जो कि स्लाइड अप वाला एनिमेशन होता है। वो एनिमेशन में जैसे ही आप लगाओगे तो जो भी टेक्स्ट आपने लिखा है वो धीरे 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 ऊपर जाएगा और फिर आपकी आवाज़ जो है वहाँ पे आती रहेगी। इतनी एडिटिंग करने के बाद आपको उसे एक्सपोर्ट करना है एंड YouTube पे एक न्यू चैनल ओपन करके आपको वहाँ पे पेस्ट कर देना है। यहाँ पे थंबनेल की भी हेडेक नहीं है। अगर आप इनके अगर आप इनके चैनल को ऑब्जर्व करेंगे, जैसे कि हम बैक चलते हैं, तो आप देख सकते हैं कि इनकी कोई भी थंबनेल नहीं है। इन, इनकी स्टोरी में से ही एक थंबनेल है। तो यहाँ पे आप जो है क्या करेंगे कि जो भी स्टोरी की स्टार्टिंग वाली पैराग्राफ होगी वही आपको थंबनेल में यूज़ करना है। जब आप वीडियो Upload करेंगे तब ऑप्शन आ जाता है कि थंबनेल में आपको क्या रखना है, आप वहाँ से भी रख सकते हैं। अदरवाइज आप जो है पिक्सल लैब से थंबनेल भी बना सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना, स्टोरी की स्टार्टिंग वाला स्क्रीनशॉट लीजिए, वहाँ पर उसे पेस्ट कीजिए एंड उसे एक्सपोर्ट कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर कोई थंबनेल में एडिटिंग वगैरह की नीड ही नहीं है। आप देख सकते हैं बिल्कुल इनका प्लेन थंबनेल है, कोई भी झंझट नहीं है कि हाँ हमें थंबनेल थोड़ा अट्रैक्टिव बनाना है, उसमें मेहनत करनी पड़ेगी, तो किसी में भी मेहनत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ मेहनत किस में है, जब आप वॉइस ओवर करते हैं तो उसे अच्छे से कीजिए एंड एनिमेशन में आप टेक्स्ट को लगाइए। इसके अलावा एक्स्ट्रा एडिटिंग अगर आप करना चाहते हैं तो बैकग्राउंड में जो भी स्टोरी है उससे रिलेटेड एक इमेज लगा के उसके ऊपर आप टेक्स्ट को रन करवा सकते हैं। ये सारा जो है मेन मेन जो काम है आपका वो एडिटिंग पे है, उसी पे ध्यान देना है। एंड अगर आप एक अच्छे एडिटिंग करके Upload करते हैं तो डेफिनेटली आपको जो है बहुत जल्दी रिस्पॉन्स मिलेगा। आप देख सकते हैं इवन आपके सामने प्रूव है कि इनका रिस्पॉन्स कि इनको रिस्पॉन्स कितना अच्छा मिला है एंड इन्होंने कितनी अच्छी अर्निंग की है। अर्निंग तो मैंने आपको पहले ही दिखा दी एंड आपको मैंने आइडिया भी दे दिया है कि आपको कैसे काम करना है। मेन चीज़ आपकी जो है वो एडिटिंग है। एडिटिंग अगर आपको नहीं आती है तो आप Youtube से सीख सकते हैं, अदरवाइज़ आप मुझे बोलोगे तो मैं भी करके दिखा दूंगी। तो ये प्रॉपर मैंने आपको बता दिया कि Google से कैसे कॉपी करना है एंड Youtube पे कैसे पेस्ट करना है, किस कॉन्सेप्ट पे आपको काम करना है कि आपको जल्दी रिस्पॉन्स मिले, बहुत ज़्यादा टाइम ना देना पड़े आपको एंड अच्छी रिस्पॉन्स मिले, और अच्छी रिस्पॉन्स डेफिनेटली मिलेगी, उसका प्रूफ मैं आपको ऑलरेडी दे चुकी हूँ। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा एंड अपने दोस्तों के साथ डेफिनेटली शेयर कर देना। मिलता अगले वीडियो में कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ।